एक गांव था, खूबसूरत सा गांव था। वह गांव में एक चुटकी चिड़िया रहती थी। वह रोज अपने चूचू से गांव वालों को जगाया रखती थी। एक दिन एक गीदड़ से एक दिन एक गीदड़ कहीं से उस गांव में घूमते हुआ आ गया। जब उसने चुटकी चिड़िया को देखा तो उसकी लार टपकने लगी। वह सोचने ही लगा, वाह क्या शानदार चिड़िया है, अगर इसका मांस मुझे खाने को मिले मजा आ जाएगा। वह तरकीब सोचने ही वाला था ताकि किसी तरह चुटकी चिड़िया वह तरकीब सोचने लगता है ताकि किसी तरह से चुटकी चिड़िया को दबोच कर पेट पूजा कर सके। उसने चुटकी चिड़िया को बहला फुसला कर अपने काबू में करने का निश्चय कर लिया। उसके पास पहुंचकर बोला, मित्र, मैं तुम्हारे आवाज़ सुनकर तुम्हारे पास आया हूँ। तुम्हारी आवाज़ बहुत ही सुरीली है, कानों को मेरी मेरे कानों में गूंज रही है। मन करता है दिन भर सुनता रहूं। क्या तुम एक बार मुझे अपनी सुरीली आवाज़ सुनाओगे? चुटकी चिड़िया बोलती है। चुटकी चिड़िया हाँ बोलती है। और चुटकी चिड़िया की कभी किसी ने इतनी प्रशंसा नहीं की। वह खुशी से उछलने लगी, उड़ने लगी। चुटकी चिड़िया खुश होकर फुदकने लगी। अपनी आवाज़ सुनाने के लिए वो बेताब होने लगी। वो जोर से चू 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 करने लगी। गीदड़ इसी फिराक में था। वो चूचू करने के चूचू में मग्न थी। वो गीदड़ ने किसी तरह से उसे दबोच लिया, अपने मुंह में दबा लिया और जंगल की ओर भागने लगा। जब वह जंगल की ओर भाग रहा था तब गांव वालों ने उसे देखा और उसके पीछे दौड़ने लगे, उसे मारने के लिए दौड़ने। चुटकी चिड़िया अब तक उसके मुंह में ही थी। उसने तब तक एक तरकीब सोच ली। वह भागते हुए गीदड़ से बोली, देखो भाई, ये गांव वाले मेरे कारण तुम्हारा पीछा कर रहे हैं। जब तक तुम मुझे छोड़ोगे नहीं तब तक जब तुम उससे कहो ये गांव वाले तुम्हारा पीछा नहीं छोड़ेंगे। जब तुम उनसे कहो कि ये चुटकी चिड़िया मेरी है, तुम्हारी नहीं, ऐसा तुम बोलोगे तो गांव वाले तुम्हारा पीछा छोड़ेंगे। गीदड़ चुटकी चिड़िया की बातों में आ जाता है। पलट कर वो बोलने ही वाला था, मुंह खोलता है, फुर्र की चुटकी चिड़िया उड़ जाती है, गांव वालों के पास चली जाती है। इसी तरह से अपनी चतुराई से उसने अपनी जान बचा ली।